तो ऐसे भागवत में अट्ठाईस नरक हैं, अन्य पुराणों में अट्ठासी, अट्ठासी नरकों का भी वर्णन आता है। और इन सब नरकों में वो व्यक्ति जाते हैं, इसमें ऐसे भी लोग हैं जो आ, मैं बोलना नहीं चाहता क्योंकि आजकल समाज में बहुत कुरीति ऐसी हो रही है, अपने को छोड़कर दूसरों के साथ में घूमने वाले, कम शब्दों में ही समझ लीजिए। उन्हें वहां लोहे की मूर्तियां हैं, लोहे की, स्त्री करे तो पुरुष है, पुरुष करे तो स्त्री है, और उन लोहे की मूर्तियों के नीचे आग लगी है, उन लोहे की मूर्तियों में आग लगी हुई है नीचे, और उस मूर्ति से आलिंगन कराया जाता है उस पापिष्ट व्यक्ति का कि अब आओ। तब वो व्यक्ति जल के चीत्कार करता है, मुझे बचाओ मुझे बचाओ की। ये ये नरकों का वर्णन मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि अभी जगत गुरु शंकराचार्य भगवान आश्रम पे पधारे तो उन्होंने कहा कि कथाकारों को ज्यादा से ज्यादा नरकों का वर्णन व्यक्ति को सुनाना चाहिए, जिससे व्यक्ति के मन में भय व्याप्त हो और जिससे ये व्यक्ति समझे कि मुझे ये गलत काम नहीं करने जिससे मुझे नरक में जाना पड़े। क्योंकि नॉलेज के अभाव में भी व्यक्ति कई बार गलत काम करते हैं। अब जो सुनने के बाद भी ऐसा करें, वो इग्नोर करें, वो तो फिर मतलब एक हाई क्वालिटी के you know उनको आप कुछ नहीं कर सकते, वो तो फिर पहुंचे हुए हैं, वो तो रजिस्ट्रेशन उनका फाइनल है, वो आपके कहने से कैंसिल होने वाला नहीं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो बड़े भोले वाले हैं, अनजाने में गलतियां कर बैठते हैं। अगर उनको ये कथाओं का, नरकों का, जो कि पुराणों में है, ये कोई ब्राह्मण अपनी मर्जी से नहीं सुनाएंगे आपको, मैं अपनी मर्जी से नहीं सुना रहा हूं। आप भागवत पढ़ लीजिए, उसमें नरकों का वर्णन है। आप ब्रह्मवैवर्त पुराण पढ़ लीजिए, उसमें नरकों का वर्णन है। आप वेद पढ़ लीजिए, उसमें आपको सब मिल जाएंगे। हाँ, ये अलग बात है कि आपके स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी वो तो कहाँ पढ़ाएंगे बेचारे, उनमें तो ना हिम्मत कहाँ है, वो तो सिर्फ वही पढ़ाएंगे जिससे आप नोट कमा सको, आपसे नोट्स कमा सकें। सच्चा ज्ञान आपके वेद और पुराणों में ही मिलता है। राधे राधे बोलना पड़ेगा, जोर से बोलना पड़ेगा, और जोर से बोलना पड़ेगा। कितने बज गए? सवा नौ बजे हम नरकों में होके आए हैं। अब इतना डर गए नरकों का वर्णन सुन के, राजा परीक्षित तक डर गए। बोले महाराज फिर तो संसार में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो नरकों में न जाए। बोले नहीं है, बच सकता है, सब बच सकते हैं। कैसे बच सकते हैं? तब उन्होंने अजामिल की कथा सुनाई।
वैसे मैं हमेशा आपको ध्रुव चरित्र इत्यादि की कथा सुनाता हूं, अजामिल की कथा मैंने बहुत दिनों से नहीं सुनाई। तो मैं सोच रहा हूं कि अब ध्रुव चरित्र में ध्रुव जी के तमाम वंशजों का भी वर्णन आता है। ध्रुव जी के बाल काल में जो ध्रुव जी महाराज ने भगवान को मात्र छह महीने में प्राप्त कर लिया। ध्रुव जी की कथा के बाद पृथु भगवान का प्राकट्य, ध्रुव जी के वंश में पृथु भगवान हुए। और पृथु जी ने यज्ञ करवाया और यज्ञ करवाया तो देवराज इंद्र उनके घोड़े को लेके भाग गया। तो पृथु भगवान बोले मैं देखता हूं देवराज को। तो ब्राह्मणों ने कहा आप मत जाइए। क्यों? बोले मैं देखा, हम ऐसा मंत्र पढ़ें क्योंकि आप क्रोध करोगे तो यज्ञ का फल नष्ट हो जाएगा। ध्यान से सुने माता बहन भाई, नरकों को सुनकर डर लग गया कि सुनो ध्यान से। अब मैं नरकों से बचने का उपाय बता रहा हूं ना आपको। बोले धर्म कर, कोई यज्ञ करे और बीच में हम क्रोध कर दें तो यज्ञ का फल नष्ट हो जाता है, इसलिए आप क्रोध मत करो। हम ऐसे मंत्र पढ़ेंगे कि देवराजेंद्र अग्निकुंड में स्वाहा। गजब की बात है। ब्राह्मणों ने वो मंत्र पढ़े, देवराजेंद्र सिंहासन के समेत अग्निकुंड में स्वाहा होने ही वाले थे कि ब्रह्मा जी आ गए, रोको रोको रोको, क्या कर रहे हो तुम लोग। कितना ब्राह्मणों के मंत्रों में दम है। देवराज इंद्र के सिंहासन सहित देवराज इंद्र को अग्निकुंड में स्वाहा। ते मंत्रा ब्राह्मण आधीना तस्मात् ब्राह्मण देवता। जगत सर्वम, ये पूरा विश्व देवताओं के अधीन है, देवता मंत्रों के अधीन है और वो मंत्र ब्राह्मणों के अधीन है। तस्मात् ब्राह्मण देवता, इसलिए ब्राह्मण देवता है, पृथ्वी का देवता है। और सही माने में अगर कोई तपनिष्ठ ब्राह्मण है तो वो क्या नहीं कर सकता साहब, वो सब कुछ कर सकता।